के हो गया चौधरी अमीर चंद जी हैं और इनके साथ इनके बेटे हैं, सर भी खड़े हैं और इनके साथ यानी कि अमीर चंद जी के पोते और इनके बेटे भी हैं। तो लगभग तीन पीढ़ियां सामने आप देख सकते हैं भाई, पशुपालन के आई काम कर रही हैं और एक जबरदस्त नाम भी है गांव में, अच्छा पशुधन है। आज मैंने इनका पशुधन देखा भाई, ये तो दावा पता नहीं करेंगे ना करेंगे, लेकिन मेरे मन में कहीं ना कहीं एक दावा भी आया है। देखो दावा नहीं करना चाहिए, लेकिन अनुमान आया कि भाई इतने छोटे सींगों के पशुधन जो आपने पीछे देख रहे हैं शायद ही कहीं मिलेंगे, अच्छी पेडिग्री के हैं। सभी भाइयों को नमस्कार भाई, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Sihag Murrah farm पर। तो दोस्तों आपने पशुओं की पेडिग्री बहुत देखी होगी, हमारे जो ह्यूमन बीइंग है उसकी भी पेडिग्री देखी होगी। भाई दादा जो काम करता है, पिता भी वही काम करता है और पोता भी वही काम करता है, कहीं ना कहीं पड़पोते भी वही वही काम करते हैं। तो एक जीता जागता उदाहरण आज मैं लेकर आ रहा हूं अमीर चंद चौधरी, अमीर चंद डेयरी फार्म से, गांव खरकड़ा, जिला हिसार का ये शान है गांव। इस गांव की जो रुचि है पशुपालन में, एक मैं कहूंगा मिसाल है। तो यहाँ के जो युवा साथी हैं, यहाँ के जो बुजुर्ग हैं, यहाँ की मेरी माताएं बहनें हैं, बहुत मेहनत करती है पशुपालन के लिए, खासकर मुर्रा नस्ल पे। सामने आप देख सकते हैं बीच में हमारे पूजनीय बहुत सम्मान के हो गए चौधरी अमीर चंद जी हैं और इनके साथ इनके बेटे हैं, सर भी खड़े हैं और इनके साथ यानी कि अमीर चंद जी के पोते और इनके बेटे भी हैं। तो लगभग तीन पीढ़ियां सामने आप देख सकते हैं भाई, पशुपालन के आई काम कर रही हैं और एक जबरदस्त नाम भी है गांव में, अच्छा पशुधन है। आज मैंने इनका पशुधन देखा भाई, ये तो दावा पता नहीं करेंगे ना करेंगे, लेकिन मेरे मन में कहीं ना कहीं एक दावा भी आया है। देखो दावा नहीं करना चाहिए, लेकिन अनुमान आया कि भाई इतने छोटे सींगों के पशुधन जो आपने पीछे देख रहे हैं शायद ही कहीं मिलेंगे, अच्छी पेडिग्री के हैं। और एक ही भैंस से, एक मिनट थोड़ा साइड हो जाओ जी, ये जो भैंस है इसी से जो इनका एटीएम है, जैसे पैसे निकालते हैं उसी प्रकार इन्होंने क्या किया है, इसी भैंस से अपनी घर की नस्ल तैयार की है। जी हाँ दोस्तों, इसी बूढ़ी भैंस से, इसी से इन्होंने ये जोटी, वो जोटी और वो पीछे गडड़ी वो सभी तैयार किए और कुछ सेल भी कर दी। तो बहुत ही इंटरेस्टेड वीडियो रहेगी। तो सबसे पहले मिलेंगे यहाँ के आदर व सम्मान के हो गए अमीर चंद जी से। सर जी नमस्कार, कैसे हो?
नमस्कार। ठीक है भाई।
कितनी उम्र होगी?
उम्र मेरी तिहत्तर साल।
तिहत्तर साल होगी। तो अपना नाम बता दो एक बार।
अमीर चंद्र।
अमीर चंद्र जी। तो तिहत्तर वर्ष इनकी उम्र हो चुकी है। नाम बताएं सर जी अपना भी।
जगबीर जी।
जगबीर जी, आपकी उम्र कितनी होगी?
मेरी छियालीस साल।
छियालीस साल हो गए। तो आप दादाजी आप वैसे खेती और किसानी करते थे, मतलब पशुपालन ही करते हो स्टार्टिंग से, कहीं सर्विस वगैरह?
ले ये सुआ।
अरे डट डट डट। अरे क्या कर रहा है बेवकूफ, यो टीका तो कति जहर का टीका है, यो मत लाइए कदे भी। इसने एलडीएम पे सही टाइम पर दूध ना देना, मेरा आगे कान पकड़ लिया। बात देवा देवा दनी तुमने सारे भाइयों ने बताऊं हूँ, अपने पशुओं ने एलडीएम पाओ, समय पर पसाओ और टाइम पर सही दूध पाओ। या एलडीएम ना हर एक मेडिकल स्टोर पर मिलेगी और ऑनलाइन मंगाने खातर अमेज़न और फ्लिपकार्ट का प्रयोग कर सको हो। और जब और भी कम कसर रह गई हो ना, अस्सी पाँच सौ पचानवे सैंतीस हजार में फोन कर लियो।
ठीक है, आप बताओ जी एक बार।
खेती करते हैं जी।
खेती और पशुपालन ही चलता है जी। आ जाओ वही सामने आओ युवा साथियों एक बार। तो जो तीसरी पीढ़ी में इन्होंने भाई कदम रखा है, उन साथियों से भी पूछते हैं। तो दोनों भाइयों शायद आप छोटे बड़े हैं ना, नाम बताओ एक बार अपना।
हाँ जी। दीपक बामल जी।
दीपक बामल, अपना और बता दो।
विशाल।
विशाल, तो नाम राशि से हैं दीपक भाई। तो आपकी तीसरी पीढ़ी आ गई, उम्र बताएं सबसे पहले।
उम्र इक्कीस साल जी।
ठीक है, तो दादा ने भी वही काम किया, मेरे ख्याल से परदादा ने भी वही काम किया होगा और पिताजी भी वही कर रहे हैं।
बिल्कुल जी।
तो कैसा लग रहा है काम कर कर बताएं?
बढ़िया, बहुत बढ़िया चले।
बढ़िया लग रहा है।
हाँ जी।
कुछ प्लस पॉइंट लिया है आपने इस अपनी फील्ड में, भाई इन्होंने कुछ अलग किया हो, आपने कुछ स्पेशल किया हो, उसके बारे में जरूर बताएं एक बार थोड़ा।
अलग तो जी ये मुर्रा नस्ल पर ही काम कर रहे हैं हम सारा।
अच्छा, मुर्रा पे ही कर रहे हो, ठीक है।
हाँ जी।
तो
पहला भी बहुत बढ़िया डांगर रखे हैं, ये भी प्योर मुर्रा पे काम चल रहा है अपना।
जी अच्छा, प्योर मुर्रा पे आप भी कर रहे हो। जो Amichand dairy farm Chaudhary Amichand dairy farm Kharkhara Hisar से जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ आज की, मैंने बताया भाई एक ही भैंस से इतनी सारी कटड़ियां तैयार करना और एक साथ पहले भी सेल कर दी थी भाई ने, बहुत बड़ी बात होती है, बहुत ज्यादा टाइम देना पड़ता है।
हाँ जी।
सामने आप देख सकते हैं भाई की बड़ी भैंस है जो इसी से अगर दूध की बात करें तो काफी अच्छा है। और जो भी पूरी जानकारी होगी दीपक भाई से लेंगे। ए, भाई साहब बताएं कौन से ब्यांत में फिलहाल?
ये जी चौथा ब्यात में।
चौथे ब्यांत में, ठीक है।
हाँ जी।
कौन सी बार है मतलब आगे डिलीवरी देगी? पांचवी बार भी आएगी, ठीक है।
पांचवी बार जी।
कितने महीने की क्या है?
यह पाँच साढ़े पाँच महीने जी।
पांच साढ़े पांच महीने की। अभी दूध दे रही है, कितना दे रही होगी भाई?
हाँ जी बिल्कुल। दूध कम से कम भी चौदह लीटर प्लस।
चौदह लीटर प्लस अब भी दे रही है।
हाँ जी।
अगर पिक की बात करी जाए तो दीपक भाई कितना दिया हाईएस्ट मिल्क इसने? कितना?
पीक में जी बाईस प्लस है, बाकी नॉर्मल दूध लिया गना।
बाईस प्लस।
हाँ वो कौन करया।
हाँ, ज्यादा मतलब पिक ले जाने की कोशिश भी नहीं की है, ठीक है।
हाँ जी।
तो बीस बाईस लीटर भाई ने बताया इसकी भाई दूध दिया है पिक में अपने। एक बार विशाल भाई आप भी साथ में आ जाओ। अगर हाइट लेंथ की बात की जाए तो भाई ये देख सकते हैं बहुत अच्छी कदकाठी की है, कमजोर थोड़ी जरूर दिखाई दे रही होगी। सीधे करो भाई एक बार। सींग की बात करूं तो सर्कल है, कोई दिक्कत नहीं है। लंबी गर्दन के आगे चलाओ एक बार दीपक भाई। ये देखो भाई पांचवी बार डिलीवरी देगी। ये देखिए नसों का उभार है, जो जाल है अडर में अलग से ही दिख रहा है। साढ़े पांच महीने की गाभिन, ये देखिए तो और ब्याई कितने दिन की होगी भाई?
यही तो जी इक्कीस जुलाई का ब्याह है।
ठीक है, लगभग छह सात महीने की ब्याई हो चुकी है, तो बहुत जल्दी कंसीव किया, ये भी अच्छी बात है, ये देख सकते हैं। तो आगे क्या कुछ प्रोसेस है भाई दीपक इसका, अगर सेल करे ना करे बताएं थोड़ा।
ना जी, सेल साल का कोई ना जी।
अच्छा, इसका कोई विचार नहीं सेल का, ठीक है। तो ये तो जा भाई इनका एटीएम, अब जो पैसे निकाले यानी कि जो प्रोजनी बनाई है वो जरूर दिखाऊंगा। बांध दो दीपक भाई। सामने आप देख सकते हैं भाई, जो मैंने बताया था कि इतने छोटे सींग की कहीं कहीं बहुत कम देखने को मिलती है मुर्रा। ये देखिए, अगर दोनों का सींग आप साथ में देख पा रहे हैं तो एक मैं कहूंगा जबरदस्त नज़ारा भी काफी शानदार भाई। ये देखो, खोल के लेके आओ भाई एक बार, हाँ या बंद ही रहने दो, शरारत ना करे तो। तो ये देखो भाई, कितने दिन की होगी बताएं भाई एक बार।
यह जी ढाई साल की हुई है।
ढाई साल की हो चुकी है। प्रेग्नेंट कितने दिन की है?
प्रेग्नेंट है साढ़े पाँच।
अच्छा, साढ़े पाँच छह महीने की है, ठीक है। तो प्रॉपर भाई को भी नहीं पता, विशाल भाई मदद कर रहे हैं। साढ़े पाँच से छह महीने की प्रेग्नेंट है, ये देख सकते हैं भाई। अदंती अभी खीरी है, मैंने दांत चेक करे थे दोस्तों। तो मदर तो यही है इसकी, ठीक है विशाल।
हाँ जी यही।
बाप के बारे में और बता दो थोड़ा एक बार।
बाप कुंगड़ अर्जुन जी।
अर्जुन कुंगड़ इसका बाप है, ठीक है।
हाँ जी।
आप सिमन लेके आए थे, ठीक है।
हाँ जी बिल्कुल लेके आए थे।
तो दर्शकों को बताना चाहूंगा भाई, काफी पहले से जुड़े दीपक भाई मुझसे, और सिमन भी लेके आए थे। क्या पिन कौन से बुल से कराई है
गैबिन जी कुंगड़ का कौन सा?
बता दो एक बार। तूफान से, ठीक है, तूफान से क्या पिन कराई है, क्योंकि <laughs> आप भी आ जाओ विशाल भाई, साथ में आ जाओ, जानकारी देने में कोई दिक्कत नहीं होगी।
तूफान तो प्रेग्नेंट है जी।
तो दोनों भाई अच्छा काम कर रहे हैं। तूफान से क्या पिन है, ये देख सकते हैं भाई, बहुत छोटा सींग, एक बार ऊपर करिए भाई थोड़ा। ये देखो, लोग कहते हैं भाई रुपया नहीं जाता हमारे भैंसों की सींगों में, हमारे बुल के सींगों में, लेकिन इसमें तो मेरे ख्याल से चमन्नी भी नहीं जाएगी। बहुत छोटा सींग है, बहुत छोटा। ये देखो इस साइड वाला और भी छोटा है, क्योंकि थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फर्क होता है इस सींगों में। तो साढ़े पाँच महीने, कितने महीने की गाभिन होगी? छह महीने की, ठीक है, साढ़े पाँच छह महीने की गाभिन है।
पाँच छः।
ये देख सकते हैं भाई, लेंथ देखो, गर्दन वगैरह की लेंथ काफी शानदार, पूंछ वगैरह बिल्कुल जेड ब्लैक है। अगर नीचे की बात करूं तो ये देख सकते हैं, थनों का ये गैप देखो भाई, बनावट देखो। मैं ज्यादा बड़ाई नहीं करूंगा अपनी लाइन की, आप ही कमेंट सेक्शन में बताना भाई कैसी फर है, कैसी कटड़ी है। ये देखिए हाइट भी काफी अच्छी है भाई, अदंत कटड़ी की काफी जबरदस्त हाइट है। ये देखो, अगर ऊपर से पीठ पुट्ठा दिखाऊं तो वो भी काफी शानदार है। तो दीपक भाई आगे क्या विचार है इसका, सेल करनी है नहीं करनी है पता है?
हाँ जी सेल साल कौन करनी सारी घर पे रखनी।
अच्छा, सेल नहीं करनी, आगे दूध तोलोगे बढ़िया, ठीक है, काफी शानदार भाई।
हाँ जी बिल्कुल जी।
दूध तोलने की प्रक्रिया भाई के मन में जिज्ञासा है, उम्मीद करूंगा इनका जो उज्जवल भविष्य पशुधन के लिए काफी शानदार है। बांध दीजिए भाई एक बार दीपक। ये देखो भाई, फिर से मैं कवर करना चाहूंगा, लेंथ बहुत ज्यादा है गर्दन की, हाइट भी काफी शानदार है, और मतलब फोर बाय फोर कहते हैं ना भाई, अच्छी चौड़ाई भी है, लेंथ भी है, हाइट भी है, सींग भी प्लस जी।
नुकरी नो अर्जुन पर जा रही है जी।
<laughs> तो भाई क्या कहना है भाई, सेम टू सेम अर्जुन पे गई है और दिख भी रही है भाई काफी अच्छी, माँ के तो लगभग नजदीक जा ली हाइट में, अदंती है अभी। नेक्स्ट बताएं भाई एक बार वहीं रोके इसको, मैं अगर चेहरा दिखाना चाहूँ तो इसके लिए भी वही लाइन में प्रयोग करूंगा भाई, इसमें तो चमन्नी भी नहीं जाए क्योंकि बहुत छोटा सींग है, बहुत छोटा सींग है, इतना छोटा सींग बहुत कम देखने को मिलता है। बताओ भाई, इसकी मदर वही है?
हाँ जी, इसकी मदर वो है, बाप भी वो है, उम्र डेढ़ साल।
उम्र कितनी होगी? अच्छा, बाप भी वही अर्जुन कुंगड़ी है, ठीक है।
हाँ जी जी
ए, कितनी उम्र होगी?
डेढ़ साल जी।
डेढ़ साल होगी, ठीक है। डेढ़ साल यानी कि लगभग अठारह महीने इसकी उम्र हो चुकी है। ये देखिए शांत स्वभाव इस लाइन में शुरुआत से ही है। और अगर नीचे की क्वालिटी की बात करें तो ये देखो भाई, इसके और भी अच्छे बनेंगे दीपक भाई मेरे को लगता है।
हाँ जी, इसका स्पेस उससे भी बहुत ज़्यादा,
हाँ, इसका स्पेस भी काफी ज्यादा है, उससे प्लस है। और मतलब नीचे की ये जो अडर है ना, ये जो चमड़ी होती है, ये भी बहुत प्लस है।
बहुत शांत स्वभाव। हाँ जी,
और शांत स्वभाव बहुत ज्यादा है। अब कई भाई बोलते हैं कि भाई ए, एक बुल के भाई लगभग या तो जेड ब्लैक ही आते हैं या फिर सफेद ही आते हैं, लेकिन ये डिफरेंस होता है भाई। इसकी लगभग आधा इंच या एक इंच भी कह सकते हैं सफेद है, उसकी जेड ब्लैक है, भैंस की भी थोड़ी बहुत।
इसकी प्योर उसकी माँ पे जी।
अच्छा उसकी ठीक है, ठीक है। ये देख सकते हैं भाई, पीठ पुट्ठा इस कटड़ी का भी काफी शानदार तैयार कर रखा है भाई ने। तो इसका क्या कुछ विचार है दीपक भाई, आगे सेल करना नहीं है बताएं?
सेल भाई साहब कौन सी नहीं करनी जी भाई।
अच्छा, सेल कुछ नहीं करना, ठीक। अच्छा, अच्छे पैसे लगे तो आप सेल भी कर दोगे, ठीक है। तो अंकल जी का कहना है भाई अगर अच्छे पैसे लगते हैं, अच्छे इनकी मेहनत का दाम मिलता है तो ये सेल भी कर देंगे। ये देखो एक और शानदार मुर्रा भाई, एक और जबरदस्त मुर्रा काफी अच्छी तैयार की है भाई ने।
बंद है भाई साहब।
हाँ बांधो भाई, बिल्कुल बांधो, आपने जो इतनी मेहनत की है काबिल तारीफ है। और अभी अपनी वीडियो खत्म नहीं हुई भाई, अभी चौथी कटड़ी यानी कि तीसरी कटड़ी और इसकी बाकी है इसी भैंस की। कितने महीने की होगी विशाल भाई बताओ एक बार?
यह सात महीने की हुई है,
सात महीने की होगी, ठीक है। लेके आओ, आपने कटिंग कर दी इस कारण ये लाल जो लालीपन है ना, ये कटिंग के कारण है भाई, आपने हाँ करनी नहीं थी काफ की कटिंग, कोई मायने रखती, करनी भी नहीं चाहिए।
ताज़ा कटिंग करी है।
आगे लेके आओ, ठीक है। सात महीने की कटड़ी भाई, हाइट लेंथ बहुत प्लस बनाएगी, बहुत अच्छी बनेगी सात महीने की कटड़ी की। अगर नीचे की बात करूं तो ये देखो भाई बहुत प्लस है, ये भी काफी शानदार बनेंगे थन वगैरह इसके भी, शराफत इतनी ही इसमें भी। ये देखो, ये कौन से बुल के भाई दीपक भाई?
यह भीम की भाई।
भीम कुंगड़, ठीक है।
हाँ
तो भीम कुंगड़ दोस्तों वो बुल जो अपन ने दो हज़ार सत्रह में सेल कर दिया था, चार से पांच बार का इंडिया चैंपियन बुल भीम कुंगड़ खली लाइन से बिलोंग करता था, जिसके बदौलत हमने सेल करने के बाद एक और नया कटड़ा खरीदा भीम कुंगड़, उसी की याद में, उसी की एक मैं कहूँगा पहचान में, उम्मीद करते हैं उससे भी प्लस बने। और ये कटड़ी उस बुल की है भाई, काफी शानदार, ये भी सींग माड़ा सा इसका थोड़ा सा खुला जाएगा मेरे ख्याल से, हाँ थोड़ा सा खुला जाएगा, लेकिन काफी शानदार बनेगी, हाइट लेंथ बहुत प्लस होगी, इन कटड़ियों से भी ज्यादा जाएगी।
सींग थोड़ा खुला जाएगा।
बांध दो भाई, इसको भी सेल नहीं करना, अच्छे पैसे लगे तो बेच दोगे, ठीक है। <laughs> तो ये अच्छे पैसे भाई आप स्क्रीन पे चल रहे नंबर से पूछ सकते हैं भाई, अच्छे पैसे होते कितने हैं, लाख दो लाख, आप दीपक भाई से पूछ सकते हैं। दीपक भाई मोबाइल नंबर जरूर दे दो।
Nine zero five double zero five nine one double two.
ठीक है, तो ये भाई का नंबर है भाई, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, लगातार चल रहा है। जिस भी भाई को ज्यादा जानकारी चाहिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अंदर पशुधन रखा भाई ने, एच एफ क्रॉस भी रखी है, दो गायें, और यहाँ पे और भी पशुधन है। तो ताई जी भी है, ताई जी नमस्कार।
कैसे हो?
ठीक है।
नाम बताओ एक बार।
सुशीला।
सुशीला देवी जी है। तो कैसा लग रहा है, मतलब मेरे अंकल जी भी यही काम करते हैं, दादाजी भी यही, और यहाँ पे मेरे युवा भाई भी यही कर रहे हैं।
बढ़िया लग रहा है जी। बढ़िया लग रहे थी।
जी। तो कटड़ियों का अपना क्या कुछ रहा? आप जो सिमन लेके आए थे दीपक भाई, स्टार्टिंग की थी उन्होंने, तो कैसा रिजल्ट रहा बता दें।
बढ़िया रहा जी।
और जो मेरी माताएं बहनें हैं जो भी दुखी हो ले काम में, हरियाणा बोले अगर काम नहीं करती
ना ना सर हम ज़्यादा लिखेगा माता।
जी जी, तो उनके बारे में क्या कहना चाहोगे, क्या संदेश है उनके लिए? भाई काम करना चाहिए ना करना चाहिए, बताओ थोड़ा।
करना चाहिए जी।
करना चाहिए जी। तो एक हंसी है भाई चेहरे पे, क्योंकि पूरा का पूरा परिवार पशुधन का ख्याल रखता है, पूरा का पूरा परिवार पशुपालन करता है, तो ये अलग से ही खुशी रहती है। यहाँ पे भी इसकी भी डिटेल दो भाई एक बार, दीपक थोड़ी थोड़ी दे दो। ये कौन से ब्यांत में है?
ये जी सेकंड ब्यात में।
वो सेकंड ब्यांत में, ठीक है। ये
ये जी खरकी है।
अच्छा अभी ब्याने को है।
अबे दूध तो छोड़ी जी।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, दूसरी बार आगे डिलीवरी देगी, ठीक है।
हाँ जी।
आगे आपने गायें भी रखी हैं, तो ये गायें बच्चों को दूध पिलाने के लिए कैसे हैं बताएं थोड़ा एक बार।
हाँ जी, गाय घर का है, दूध पीने खातर है।
अच्छा, घर का आप इनके काफ को भी पिलाते हो, भैंसों के?
हाँ। हाँ जी।
ठीक है, दोनों को पिलाते हो भाई, ये भी काफी शानदार है। तो ये देखिए भाई, एक बार अंकल जी आप भी आ जाओ साथ में, यहाँ पे आ जाओ, इकट्ठे खड़े हो जाओ एक बार। आप भी आ जाओ दादाजी, आ जाओ, आप सारे आ जाओ एक बार। तो थोड़ी बहुत और जानकारी लेंगे भाई, जो मेरे युवा साथी हैं जो पशुपालन से पीछे हट रहे हैं, उनके लिए थोड़ी सी जानकारी जरूर रहेगी। तो दादाजी आपके टाइम में कुछ और होती थी, आठ किलो वाली दस सेरी भैंसे बहुत ज्यादा मानी जाती थी, आज के टाइम पे तो मतलब वैल्यू नहीं रही इस चीज की।
हाँ। दस दस किलो वाली खूब मानी जाया करती।
जी। तो क्या कुछ सुधार के बारे में कहना है, कितना परिवर्तन आप बताएंगे थोड़ा एक बार?
घना आ गया अपनी सुधारे सुधार हो गया।
जी। तो ये अच्छा हुआ बुरा हुआ बताओ थोड़ा एक बार।
अच्छा होया है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा होया है।
अच्छा हो गया। तो आपने कभी सोचा था अपने जीवन में भाई बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस किलो वाली देखने को मिलेंगी?
भाई सोचा थे भाई वो एक कह तो पहला सूट बैठा था, साढ़े अठारह किलो वाली करके इसका बैठा था।
अच्छा अच्छा, क्या इसकी भैंस का बेटा है जी।
हाँ।
और आगे इन्हें उम्मीद करते हैं कटड़ियां और भी प्लस बनेंगी इससे जी।
हाँ, और भी बनी।
अरे खसी तो रहा आई गड़े कटड़ी लिया है।
अच्छा, आई बार मतलब हर बार कटड़ी लेके आती है, तो ये भी प्लस पॉइंट है भाई कि हर भैंस का मिलता है।
नॉर्मल चराई में है बाईस लीटर।
बाईस लीटर नॉर्मल चराई में आयन।
पिछला ब्याह था, पिछला ब्याह में डोलू लगे थे भाई साहब, घर में पे थे तो रिकॉर्ड करवाने याद करो था इपकल ब्याह तो मैंने बढ़िया तैयारी में रिकॉर्ड करावा जी।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, हाँ आपकी बार रिकॉर्ड भी कराओगे जी। तो अंकल जी जो मेरे युवा साथी काम कर रहे हैं, आपके बेटे भी करते हैं, हमारे जैसे भी करते हैं, उनके लिए क्या संदेश है? अगर पशुपालन बढ़िया काम करते हैं लेकिन कोई जी कोई आठ किलो वाली रखता, कोई दस किलो वाली, उनके बारे में क्या कहना है?
बढ़िया काम है जी पशुपालन का, अगर सही ढंग से करे तो बढ़िया काम है। नहीं जी, आठ किलो वाली दस किलो वाली का रखने का कोई फायदा नहीं जी।
जी जी। तो जब दीपक भाई सिमन लेने गए थे अपने फार्म पर, तो आपने कुछ इनको रोका वगैरह हो भाई नहीं सिमन से कुछ नहीं होता?
हर नहीं, नहीं रोका जी।
शुरू तो ही शौक था भाई साहब, फिर बढ़िया चीज घर थी आपने शुरू की।
जी। तो आपको कैसे पता चला भाई सिमन वगैरह का भाई ऐसा भी कुछ प्रक्रिया हो सकती है?
सिमन की तो जी पहले से हम हॉस्पिटल में तो दरवा कर दे तो
सिमन का तो जी
ठीक है
मतलब ये अर्जुन और इनकी
जी,
सरकारी में दरवा देंदे
वो सुनी ना,
इनको बाद में पता चल गया।
जी, कई बार टिक्का तो बढ़िया झोटा धर देंदे,
इनका बाद में पता चला तो।
ठीक है
बाद में वो पुंदड़ धोला आ गया, माथम ते धोला आ गया, उसकी तसल्ली कौन थी, तो अपने कुंगड़ ते रिश्तेदारी पड़ा है तो और तापे जाए।
जी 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 जी।
हाँ, वहाँ से लेके आने लगे।
लेकिन झोटा खूब देखा था अर्जुन झोटा जी।
जी जी। तो ये भाई ने शिकायत बताई, देखो कई बार बनता भी डॉक्टर क्या कहते हैं अच्छा सीमन लगाया है, लेकिन दस महीने बाद जब काविंग करती है तो उसके रिजल्ट कुछ और ही मिली, मिलते हैं।
ये सात गांव में फर्स्ट आई थी, कटड़ी थी उस टाइम पर भी,
ये दो
अच्छा
जमोड़ी में
महीने।
अच्छा, ठीक है ठीक है, चमोड़ी, ठीक है।
फर्स्ट का इनाम उठा के लाई थी, जमोड़ी लग गया था अपने। हाँ,
तो कितनी उम्र होगी तब इसकी?
जब ये छः सात महीने की थी।
अच्छा, छह सात महीने की जब फर्स्ट आई थी। तो ये भी काफी अच्छी भाई शुरुआत से ही एक अच्छी पोजीशन लाने लगी थी। तो बताना दोस्तों कैसी लगे भाई आज की वीडियो। चौधरी अमीचंद वीडियो अपने जो डेयरी फार्म है यहाँ से वीडियो लेकर आ रहा था। एक से बढ़कर एक पशुधन है, सारा का सारा परिवार पशुपालन करता है। इसीलिए कहता हूँ दोस्तों अगर पशुपालन में आओ तो ब्रीड पर ध्यान दो। अगर ब्रीड की बात बात आती है तो एक अच्छी नस्ल की बात आती है, और अच्छी नस्ल तभी सुधरेगी जब आप एक अच्छा सीमन का प्रयोग करोगे। अगर सीमन की बात करूं तो सामने आप रिजल्ट देख सकते हैं, इसमें कोई शंका नहीं है। आज गांव खरकड़ा में दीपक भाई हैं, इनके पिताजी हैं, इनके दादाजी हैं, एक अच्छा पशुपालन कर रहे हैं। आप भी मेरे ख्याल से इनसे सीख कर लेकर एक और जबरदस्त काम करोगे। तो ठीक है दीपक जी, ठीक है अंकल जी, ठीक है दादाजी, आपका बड़ा सहयोग रहा इस वीडियो में आने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है विशाल भाई, ऐसे ऐसे काम आप करते रहो, अच्छी नस्ल पे, अच्छी नस्ल पे ध्यान दो, तभी जाकर पशुपालन में बचत है। सभी भाइयों को नमस्कार भाई, राम राम, सभी भाइयों को नमस्कार।